बिलासपुर से एक बड़ी खबर, प्रदेश महामंत्री subodh haritwal के साथ दुर्व्यवहार का मामला सामने आया है। PCC chief deepak baij के सामने दुर्व्यवहार का मामला सामने आया तो शहर congress कमेटी ने कारण बताओ नोटिस जारी किया है। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं बिलासपुर से, जहां पर प्रदेश महामंत्री subodh haritwal के साथ दुर्व्यवहार किया गया। और ये तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर है, जहां पर आप देख सकते हैं बिलासपुर की तस्वीरें हैं, दुर्व्यवहार की तस्वीरें सामने आई हैं, आपसी नोकझोंक की तस्वीर सामने आई है। इस खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए मेरे सहयोगी आशीष मेरे साथ जुड़ चुके हैं, उनका रुख करते हैं। आशीष, क्या कुछ पूरा मामला रहा है, विस्तार से बताइएगा।
देखिए राधा, ये बहुत बड़ी खबर है। congress ने सीधा सा ये संदेश दे दिया है कि जो भी congress में अमर्यादित भाषा का उपयोग करेगा, इस्तेमाल करेगा, उसे जो है प्रदेश congress कमेटी और जिला congress कमेटी किसी हाल में नहीं बख्शी। और यही कारण है कि जो वरिष्ठ नेता है congress के और पूर्व महापौर राजेश पांडे जी ने subodh haritwal प्रदेश महामंत्री है, जिनके साथ में कल, अ, प्रदेश अध्यक्ष deepak baij की मौजूदगी में जो है दुर्व्यवहार किया गया, अमर्यादित भाषा का प्रयोग किया गया और इसके अलावा जो है कई तरह की ऐसी अमर्यादित बाता, बातें कही गई जो अशोभनीय थी।
जी।
और यही कारण है कि पार्टी ने उन्हें जिला congress पार्टी है बिलासपुर में, जिनके अध्यक्ष है विजय पांडे, जिन्होंने इस बात की पुष्टि कर दी है और स्पष्ट रूप से कहा है कि 24 घंटे का समय दिया गया है राजेश पांडे जी को, जो congress के वरिष्ठ नेता है। यदि वो अपना पक्ष नहीं रखते हैं कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, तो आने वाले 24 घंटे में उनके खिलाफ निलंबन भी की कार्रवाई होगी। और सबसे जो बड़ी बात है राधा कि यदि ये कार्रवाई होती है तो आने वाला जो नगरीय निकाय, नगर निगम का जो चुनाव है, उसमें कहीं ना कहीं एक बड़ा असर दिखेगा।
जी।
और उससे भी बड़ी बात है कि एक बात जो कही जा रही है भीतर खाने से congress के, कि अब इनका निलंबन तय भी हो गया है, क्योंकि इनका वीडियो वायरल हो रहा है जो इन्होंने दुर्व्यवहार किया subodh haritwal जी के साथ और जो इन्होंने अमर्यादित भाषा का उपयोग किया।
जी।
ये घटना क्यों हुई ये भी जानना इसलिए जरूरी है राधा, क्योंकि इस ये congress विधायक अटल श्रीवास्तव से जुड़ा मामला है। वो लगातार जो है भारतीय जनता पार्टी जो है अटल श्रीवास्तव जो हैं उनके ऊपर हमले कर रही थी और कोई भी बड़ा अधिकारी पदाधिकारी बोलने को तैयार नहीं था उनका समर्थन।
बिल्कुल आशीष, और देखिए हमेशा खबरें सामने आती हैं कि congress में कहीं ना कहीं अंतरकला है, आपसी विवाद है और उसकी एक झलक जो है आज देखने को भी मिल गई है। और अब यही देखना होगा कि congress नेता राजेश पांडे अपने जवाब में क्या कुछ कहते हैं। मेरे साथ जानकारी साझा करने के लिए आपका शुक्रिया आशीष।